हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, तो आज हम लोग करने वाले हैं क्षेत्रमिति, जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है आप लोगों के लिए, समझे कि नहीं। तो यहाँ पे देख रहे हैं आप लोग, जो स्क्रीन पर आप लोग देख पा रहे हैं ये भी है, और जो आगे बहुत सारे क्वेश्चन हैं, जिसे हम लोग जो है पिछले जितने भी वीडियो है वहाँ पर भी जितने बहुत ही इम्पोर्टेंट जो फार्मूला है वो हम लोग कर चुके हैं। तो यदि आप नए आए हैं तो ज़रूर देख लीजिएगा। जैसे हम लोग आज करने वाले हैं क्षेत्रमिति का वीवीआई ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव जो होगा सब चीज़। तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं पहले कि mensuration यह क्या होता है, ठीक ना। यह शब्द जो है, यह वर्ड क्या है, यहाँ पे हम लोग बात करेंगे, ठीक ना। Mensuration यह शब्द यूनानी भाषा के mensuration क्या है, मेंसुरेशियो से बना है, जिसका अर्थ होता है मापना, ठीक ना। अतः क्षेत्रमिति का अर्थ मापना होता है। क्या होता है क्षेत्रमिति का अर्थ? मापना होता है। दूसरे शब्द में गणित की वह शाखा, यहाँ से आप लोग देख रहे हैं, यहाँ से दूसरा हो गया, ठीक ना। दूसरे शब्द में गणित का वह शाखा जिसमें हम किसी आकृति के माप अर्थात लंबाई, चौड़ाई, क्षेत्रफल, आयतन आदि का अध्ययन करते हैं, ठीक ना। गणित का वह ब्रांच, ठीक ना, मैथ का वह ब्रांच या गणित की वह शाखा जिसमें हम लोग आकृति आकृति हो गया और लंबाई, चौड़ाई, क्षेत्रफल, आयतन, इन सब का जो हम लोग अध्ययन करते हैं, ठीक ना, उससे हम लोग क्या कहते हैं, क्षेत्रमिति कहते हैं, ठीक। तो क्षेत्रमिति हिंदी भाषा के क्षेत्र और मिति के से बना है, ठीक ना। ये जो है आप लोग यहाँ पे जो देख रहे हैं क्षेत्रमिति, इसको जो है क्या किया, तोड़ दिया। तो यहाँ पे क्या कर दिया, इसका क्षेत्र और मिति कर दिया, ठीक ना। तो इसमें क्षेत्र का अर्थ होता है आकृति या सतह और मिति का अर्थ होता है मापना। तो ये आप लोग समझ गए होंगे बिल्कुल। तो यहाँ से आप लोग यहाँ से देख रहे हैं, ठीक ना, ये जो है तो हम लोग क्षेत्रमिति का अर्थ समझ गए, या इसका मतलब क्या होता है, ठीक ना। हम लोग समझ गए, क्या समझ गए, आकृति के माप, आकृति को मापना, ठीक ना, इमेज को मापना। तो यहाँ पे आप लोग समझ गए होंगे क्षेत्रमिति का अर्थ क्या होता है, ठीक। तो यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं क्षेत्रमिति के अंग। अब हम लोग बात करेंगे क्षेत्रमिति के अंग क्या सब है। क्षेत्रमिति के अंग आयत, वर्ग, क्या आयत, वर्ग, त्रिभुज, चतुर्भुज, वृत्त, घन, घनाभ, बेलन, शंकु, गोला, यह है क्षेत्रमिति के अंग। चलिए आगे देखते हैं। परिमाप या परिमिति, ये दोनों एक ही होता है, ठीक ना। यदि आपको कोई हिस्सा में बोल दे कि परिमाप निकाले या बोल दे कि परिमिति निकाले, तो दोनों क्या होता है, सेम होता है, ठीक। तो यहाँ पे देखिए क्या करना है आप लोगों को, यह आप लोग देख पा रहे हैं। तो किसी आकृति के चारों ओर के माप को क्या कहते हैं, परिमाप या परिमिति। किसी आकृति के चारों ओर के माप जो होता है, जैसे यहाँ पे आप लोग इसको देख रहे हैं, ये जो आकृति आप लोग ये देख रहे हैं, इसके चारों ओर जो है, ठीक ना, इसका जो चारों ओर का जो माप होगा उसको हम लोग क्या कहते हैं, परिमाप कहते हैं, ठीक ना। परिमाप मतलब चारों साइड जो होता है, ठीक ना। तो ये आप लोग समझ गए होंगे, ठीक है। अब देखिए आयतन क्या होता है, यहाँ पे हम लोग आयतन थोड़ा सा बात कर लेते हैं, ठीक ना। अब देखिए आयतन किसी, किसी ठोस, किसी ठोस द्वारा घेरे गए स्थान को आयतन कहते हैं, ठीक ना। किसी ठोस, आप लोग ठोस जानते होंगे जिसमें लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई तीनों होता है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, ठोस कहते हैं। जिससे आप लोग घन, घनाभ यह सब आप लोग देखे होंगे, ठीक ना। घन, घनाभ हो गया, बेलन हो गया, शंकु हो गया, यह सब क्या है, ठोस है, ठीक ना। इसमें लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई तीनों है, ठीक। तो यहाँ पे आप लोग समझ गए कि आयतन किनका किसका निकलता है, ठोस, ठोस जो होता है वो ठोस जो चीज़ होता है उसका निकलता है, जिसमें लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई होता है। चलिए आगे देखते हैं। और पाँच नंबर देखिए क्षेत्रमिति क्या है, क्षेत्रमिति के लिए प्रमुख सूत्र। यहाँ पे देखिए आप हम लोग बात करेंगे अब क्षेत्रमिति के लिए प्रमुख सूत्र, यहाँ पे हम लोग बात करेंगे, इसका जो बहुत ही इंपॉर्टेंट सूत्र है उसका हम लोग अभी चर्चा करेंगे। तो आयतन संबंधित सूत्र, पहले देखिए यहाँ पे हम लोग बात करेंगे आयतन संबंधित सूत्र, ठीक ना। आयतन से रिलेटिव जो फार्मूला है उसका हम लोग पहले बात करेंगे। तो आयत देखिए ये जो चित्र है यह क्या है, आयत का चित्र है, ठीक ना। इसमें देखिए ये जो ऊपर वाला है इसको हम लोग बोलते हैं लंबाई, ये लंबाई है, ये चौड़ाई है, दोनों साइड। और आयत का जो सम्मुख भुजा होता है वह क्या होता है, समान होता है, जिसे हम लोग पिछले वाले वीडियो में बात किए थे इसका। और इसका जो है आमने सामने की जो भुजा होती है वो क्या होता है, समान होता है। चलिए आगे देखते हैं वर्ग और जो, जो, जो जितना था हम लोग पिछले वाले वीडियो में कर चुके हैं, यदि नहीं देखे तो जरूर देख लीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए अब दो नंबर में क्या है, आयत का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, यहाँ से आप लोग देख पा रहे हैं लंबाई गुना चौड़ाई। आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुना चौड़ाई। यदि आपको यहाँ पे बोल दे कि लंबाई क्या है तो यहाँ पे हो जाएगा ए बी लिखिए या सी डी, यहाँ पे हो जाएगा ए बी गुना बी सी या डी सी गुना ए डी, इस तरह से आप लोग लिख सकते हैं, ठीक ना। जैसे यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा इसको लिख देते हैं क्या, ए डी, ए डी गुना डी सी, ये हो गया। इस तरह से आप लोग लिख सकते हैं, ठीक ना। चलिए आगे देखते हैं यहाँ पे, और दो नंबर में देखिए क्या है, तीन नंबर में देखिए यहाँ पे है कि आयत का परिमाप, आयत का परिमाप यहाँ से आप लोग देख पा रहे हैं, आयत का परिमाप बराबर होता है टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई, ये है इसका फार्मूला, बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। तो यहाँ से आप लोग देख पा रहे हैं। और यहाँ पे चार नंबर में देखिए क्या है, चार नंबर में है कमरा, कमरा होता है रूम, ठीक ना। तो कमरा के चारों दीवारों का क्षेत्रफल क्या होता है, कमरा के चारों दीवारों का क्षेत्रफल बराबर होता है टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई गुना ऊंचाई, ठीक ना। पहले लंबाई तो इसमें क्या किया, पहले जो यहाँ पे परिमिति लगा, परिमिति का जो formula था वह यहाँ पे लगा दिया और उसमें क्या किया, सिर्फ ऊंचाई से जो है मल्टीप्लाई कर दिया। तो ये इस तरह से हम लोग जो है दीवार का जो है क्षेत्रफल निकालते हैं, ठीक। और यहाँ पे देखिए आयत का विकर्ण बराबर क्या होता है, यहाँ से आप लोग इसको देख रहे हैं, आयत के विकर्ण बराबर होता है रूट अंडर लंबा स्क्वायर लंबा स्क्वायर यहाँ पे देखिए प्लस चौड़ाई स्क्वायर, ये आप लोग देख पा रहे हैं, ठीक। चलिए आगे देखते हैं। और यहाँ पे देखिए ये बराबर हो गया, लेकिन यहाँ पे जो है यहाँ पे माइनस हो गया, यहाँ से आप लोग थोड़ा सा इसको जो है देख लीजिएगा, ठीक। अब देखिए वर्ग संबंधित जो सूत्र है, ठीक ना, वर्ग हम लोग पिछले वाले जो वीडियो है उसमें बात किए थे कि वर्ग का जो है चारों भुजा क्या होता है, समान होता है, और प्रत्येक कोण जो है कितना डिग्री का होता है, 90 डिग्री का। वह आयत का भी होता है, वर्ग का भी होता है। तो हम लोग अभी बात कर ले, यदि वह भी वाला वीडियो नहीं देखे तो जरूर देख लीजिएगा, ठीक ना। तो यहाँ पे देखिए अब आगे देखते हैं यहाँ पे क्या सब है, यह है, ठीक। ये हो गया वर्ग आप लोगों के लिए। और यहाँ से हम लोग जो है वर्ग का क्षेत्रफल का जो है हम लोग सूत्र पढ़ेंगे। यहाँ पे वर्ग का क्षेत्रफल बराबर होता है भुजा गुना भुजा, क्या होता है, भुजा गुना भुजा। और वर्ग का परिमाप बराबर क्या होता है, चार गुना भुजा, क्या होता है, वर्ग का परिमाप बराबर तो चार गुना भुजा। चलिए आगे देखते हैं। और इस तरह से हम लोग जो है आ, पढ़ते रहेंगे। यहाँ पे देखिए क्या है, वर्ग का विकर्ण बराबर क्या होता है, वर्ग का विकर्ण बराबर होता है रूट टू, रूट टू गुना भुजा। और यहाँ से हम लोग देख लिए हैं कि क्या है विकर्ण बराबर क्या होता है, वर्ग का विकर्ण बराबर होता है रूट टू गुना भुजा। और पाँच में देखिए वर्ग की भुजा बराबर क्या होता है, वर्ग की भुजा बराबर होता है रूट अंडर क्षेत्रफल, रूट अंडर क्षेत्रफल, मतलब रूट अंडर जो क्षेत्रफल का जो वर्गमूल निकलेगा वह हो जाएगा भुजा, ठीक। और इसका देखिए ये ढेर सारे यहाँ पे इसका formula है, ठीक ना। वर्ग के भुजा बराबर क्या होता है, रूट अंडर क्षेत्रफल या परिमिति बटा फोर या विकर्ण बटा रूट टू, विकर्ण बटा रूट टू। तो इतना इसका जो है क्या होता है, formula होता है। यहाँ से आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं। और यहाँ पे देखिए क्या है, इसी तरह के ढेर सारे क्वेश्चन है क्षेत्रमिति में जो है बहुत ही क्वेश्चन यहाँ में हम लोग जो है बना चुके हैं। तो यदि आप लोग बने रहे तो और अच्छी वाली बात है। और यहाँ पे देखिए पिछले वाले जितने वीडियो है ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक ना। और यहाँ पे देखिए अब हम लोग त्रिभुज पे थोड़ा सा बात करेंगे, चर्चा करेंगे त्रिभुज में, ठीक ना। यहाँ पे देखिए त्रिभुज में होता क्या है, इसमें और जो है आगे जो पीडीएफ है उसमें और होगा, ठीक ना। तो पहले हम लोग जो है त्रिभुज का बात कर लेते हैं। त्रिभुज आया तो त्रिभुज का थोड़ा सा कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए क्या है त्रिभुज का, जब देखिए समकोण, समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल ये होता है। अब कोई भी त्रिभुज का आप नहीं निकालने लगेगा इस सूत्र से, वह नहीं तो वह हिसाब जो है वह गलती हो जाएगा, ठीक। जो समकोण त्रिभुज रहेगा उसका ही, उसका जो है इस इस जो formula, ये जो formula है इस formula से उसको निकालना, नहीं तो यदि आप कोई अन्य जो मतलब दूसरा जो ट्रायंगल होगा जिसका मतलब कि वह एक कोण जो है समकोण नहीं होगा, वह समकोण त्रिभुज नहीं होगा, और और वहाँ पे ये जो फार्मूला इसका यूज कीजिएगा तो वह जो है हिसाब गलती हो सकता है, ठीक ना, क्योंकि उसके लिए बहुत उसके लिए दूसरा फार्मूला यूज होता है, ठीक ना। तो वह आप लोग नाइन्थ क्लास में ज़रूर जान गए होंगे और उसका भी हम लोग जब बात करेंगे वह भी जो फार्मूला होता है, ठीक ना, रूट एंड एस इंटू जो होता है, हम लोग वह भी बात कर चुके हैं। तो वह वाला यदि वीडियो देखते हैं तो नाइन्थ क्लास का है, वहाँ से आप लोग देख सकते हैं, ठीक ना, मैथ का जो है या पहले जो है यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे हम लोग वह सब बात करेंगे। पहले हम लोग जो सिंपल है वह हम लोग पहले बात कर लेते हैं, ठीक। तो यहाँ पे देखिए क्या है, त्रिभुज का समकोण, यहाँ पे देखिए कोष्ठ में इसलिए दे दिया है, ठीक ना। यहाँ पे क्या है, त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर वन अपन टू, एक बटा दो गुना आधार गुना ऊंचाई, ये हो गया एक फार्मूला। अब देखिए त्रिभुज का यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर ये समकोण त्रिभुज हुआ और त्रिभुज का परिमाप बराबर A plus B plus C, और ये देखिए एक भुजा हो गया, मतलब यहाँ से हम लोग देखते देख सकते हैं इसका जो ये जो होगा, ये जो होगा, ये जो होगा, ये जो होगा, इसका जो तीनों को जोड़ करके त्रिभुज का परिमाप निकल जाएगा। अब देखिए त्रिभुज का अर्ध परिमाप बराबर क्या होता है, यहाँ से हम लोग बात कर लेते हैं, ठीक ना। अर्ध परिमाप बराबर यहाँ से हम लोग बात कर लेते हैं, यह है अर्ध परिमाप, क्या A plus B plus C बटा दो। और यहाँ पे देखिए क्या है, त्रिभुज की ऊंचाई बराबर क्या है, त्रिभुज की ऊंचाई बराबर टू गुना क्षेत्रफल बटा आधार, यह होता है त्रिभुज की ऊंचाई बराबर, ठीक है ना। समकोण त्रिभुज है, ठीक है ना, त्रिभुज कोई भी त्रिभुज का मत निकाल लीजिएगा, वह गलती हो सकता है। और यहाँ पे देखिए त्रिभुज का आधार बराबर क्या होता है, टू गुना क्षेत्रफल बटा ऊंचाई, टू गुना क्षेत्रफल बटा ऊंचाई। और देखिए समबाहु त्रिभुज, यहाँ से बात आ गया समबाहु त्रिभुज का। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर होता है रूट थ्री बटा फोर गुना भुजा स्क्वायर, रूट थ्री बटा फोर गुना भुजा स्क्वायर। और यहाँ पे देखिए समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई बराबर क्या होता है, समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई बराबर होता है रूट थ्री बटा टू गुना भुजा। और यहाँ पे देखिए क्या है, समबाहु त्रिभुज का परिमाप बराबर तीन गुना भुजा, क्या है, तीन गुना भुजा। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट सूत्र है, यहाँ से आप लोग जो है स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और चलिए यहाँ पे देखिए विषमबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल हीरोन के सूत्र, जैसे अभी आप लोगों को बता रहे थे कि जो समकोण त्रिभुज होता है उसमें हम लोग ये जो सूत्र अभी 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 बताए, ये जो सूत्र है यह हम लोग लागू करते हैं वहाँ पे। और जो समकोण त्रिभुज नहीं होता है वह हम लोग हीरोन वाला जो है आ, सूत्र है, यहाँ से आप लोग देख पा रहे होंगे, यहाँ पे देखिए ये सूत्र वहाँ पे हम लोग यूज करते हैं, ये सूत्र, ठीक। तो पहले क्या करते हैं, अर्ध परिमाप निकालते हैं। अर्ध एस जो है, एस क्या है, अर्ध परिमाप है, और ए जो है, ए बी सी, यह क्या है, त्रिभुज का जो है यह भुजा है, ठीक ना। तो जो समकोण त्रिभुज नहीं होता है, कोई भी त्रिभुज हो, समझ रहे हैं, कोई भी त्रिभुज हो, उसमें हम लोग जो है ये इस जो ये जो फार्मूला है, इस फार्मूला का यूज करेंगे तो वह हो जाएगा, ठीक ना।
यह हर एक त्रिभुज पर लागू होता है, ठीक। तो इसके लिए कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो यहाँ पे चलिए एस, यहाँ पे जैसे कि आप लोगों को डिफाइन भी कर दिया है कि एस क्या है, एस क्या है, त्रिभुज का अर्ध परिमाप है और ए बी सी त्रिभुज के भुजा की लंबाई है। और नौ नंबर यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं, नौ नंबर में क्या दिया हुआ है कि समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल, समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल वन अपन फोर, एक बटा एक बटा चार और रूट अंडर यहाँ पे देखिए गुना है, ठीक ना, तो ये थोड़ा सा याद रखिएगा, गुना root under four A square, four A square plus B square, यहाँ से आप लोग देख पा रहे हैं। और ए क्या है बराबर भुजा और बी तीसरा भुजा। चलिए आगे देखते हैं। और यहाँ पे देखिए, अब देखिए हम चलते हैं किस पे, चतुर्भुज, चतुर्भुज पे, ठीक ना। अभी हम लोग कहाँ पर थे, अभी हम लोग जो है थे त्रिभुज पर, ट्रायंगल पर। अब हम चल रहे हैं कहाँ पे, रेक्टेंगल पर। कहाँ पे जो है मतलब कि आयत सफ़र, चतुर्भुज सफ़र हम लोग जा रहे हैं, ठीक ना। तो हम लोग जो आयत का थोड़ा सा बात कर चुके हैं, तो हम लोग आज बात करेंगे, यहाँ हम लोग बात करेंगे चतुर्भुज के से जो रिलेटिव है उसके बारे में, ठीक ना। तो यहाँ से हम लोग ये देख रहे हैं, ये क्या है, चतुर्भुज है। और यहाँ से क्या बनाना है हम लोगों को, सूत्र देखना है, मेन सूत्र होता है और कुछ नहीं होता है, ठीक। तो यहाँ पे देखिए सम चतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर होता है एक बटा दो गुना पहला विकर्ण गुना दूसरा विकर्ण, ये होता है सम चतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर, यह होता है। हम लोग यहाँ से बात कर ले। अब देखिए सम चतुर्भुज का परिमाप बराबर क्या होता है, सम चतुर्भुज का परिमाप बराबर होता है चार गुना भुजा, क्या होता है चार गुना भुजा या, या एक बटा दो रूट अंडर पहला विकर्ण का स्क्वायर माइनस दूसरा विकर्ण का स्क्वायर, ये आप लोग देख रहे हैं। या यहाँ से हम लोग क्या करना है, यदि सम चतुर्भुज का परिमाप निकालना होता है, यदि आपको सम चतुर्भुज दिया हुआ है, ठीक, और उसका आप लोगों को परिमाप निकालना है, तो क्या करना है, चार से भुजा गुना कर देना है, या ये जो फॉर्मूला है, या जब विकर्ण दिया रहेगा। अब मान ले कि आपके पास भुजा का भुजा मालूम नहीं है, आपको क्या करना, विकर्ण मालूम है, पहला विकर्ण दूसरा विकर्ण, तो वहाँ पे क्या करना है, पहला एक बटा दो लिख देना है, रूट अंडर पहला पहला विकर्ण का स्क्वायर माइनस दूसरा विकर्ण का स्क्वायर लिख करके जितना मान आएगा वह हो जाएगा सम चतुर्भुज का परिमाप। और यहाँ पे देखिए अब चलते हैं आगे, आगे यहाँ पे हम लोग बात करेंगे सम चतुर्भुज की भुजा कैसे निकालना है। अब यदि आपको भुजा निकालना है, मान ले कि आपको भुजा निकालना ही है, यदि आपको बोल दिए कि भुजा निकालना ही है, तो आपको क्या कौन सा सूत्र यूज करना है, ये जो सूत्र है इसका यूज करना है, ठीक। एक बटा दो रूट अंडर पहला विकर्ण का स्क्वायर माइनस दूसरा विकर्ण का स्क्वायर, सेम यही जो formula है इसी का यूज करना है। चलिए आगे देखते हैं। और देखिए सम चतुर्भुज की ऊंचाई, अब देखिए आपको यदि ऊंचाई बोल दे निकालने के लिए, ठीक, तो क्या कीजिएगा, कुछ नहीं करना है, ये जो formula इसका यूज करना है, ठीक। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं क्या है, सम चतुर्भुज की ऊंचाई बराबर होता है पहला विकर्ण माइनस दूसरा विकर्ण बटा रूट अंडर पहला विकर्ण का स्क्वायर माइनस दूसरा विकर्ण का स्क्वायर, ये हो गया सम चतुर्भुज के भुजा बराबर, ठीक। चलिए आगे देखते हैं। और यहाँ पे देखिए समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर होता है आधार गुना ऊंचाई। समांतर चतुर्भुज, ठीक है ना, हम लोग बात कर रहे हैं जैसे कि ट्रेन का जो पटरी होता है आप लोग जरूर देखे होंगे, ठीक है, वह समांतर में होता है। चलिए आगे देखते हैं। और यहाँ पे देखिए समलंब चतुर्भुज, यह बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, बहुत ही कम स्टूडेंट को मालूम होता है ये जो चतुर्भुज होता है, ठीक। तो यहाँ पे देखिए इसके बारे में आप लोगों को मालूम होना चाहिए। क्या है, समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर होता है एक बट्टा दो, एक बट्टा दो गुना समांतर भुजा का योग गुना ऊंचाई। समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होता है, यहाँ पे आप लोग को समलंब चतुर्भुज बताते हैं, ये होता है समलंब चतुर्भुज, ठीक ना। यहाँ पे देखिए ये होता है समलंब चतुर्भुज, यहाँ से आप लोग इसको समझ गए हो, बिल्कुल समझ गए होंगे। तो यहाँ पे इस तरह से होता है समलंब चतुर्भुज, ठीक ना। तो यहाँ पे देखिए यदि आपको समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालना होता है तो क्या करना पड़ता है, एक बटा दो गुना समांतर भुजा, जैसे आप यहाँ पे हम लोग बताए थे ये समांतर भुजा, ठीक ना, ये जो है ये समांतर भुजा, ये और ये, ये क्या है समांतर भुजा आमने सामने है। और यहाँ पे देखिए ये जो है ये समांतर नहीं है, ठीक। तो यहाँ पे क्या करना है, समांतर भुजा का योग लिख देना है और ऊंचाई जो होगा यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, ऊंचाई निकाल लेंगे और ऊंचाई का मान यहाँ पे लिख देना है। तो क्या निकल के आएगा, समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकल के आ जाएगा, ठीक। तो चलिए आगे देखते हैं। और आठ नंबर में देखिए क्या है, आठ नंबर यहाँ पे आप लोगों को दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है यहाँ से आप लोग देख रहे हैं, सम चतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर। अब देखिए ये जो है, ये जो आप लोगों की ये जो फार्मूला यहाँ पे दिया हुआ है, चतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर एक बट्टा दो गुना लंबों का योग, लंब होता है, ठीक, तो उसका योग गुना विकर्ण की लंबाई, यह हर एक चतुर्भुज पर लागू होता है। चलिए नाइन्थ क्लास में पूरा भरा हुआ है यही, यदि आप लोग पढ़ेंगे तो जरूर ही मालूम होगा, ठीक। और यहाँ पे देखिए जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए वही यहाँ पे कराया जाएगा, ठीक। तो यहाँ पे देखिए क्या है कि चतुर्भुज का परिमाप, चतुर्भुज के परिमाप चार भुजा के योग, ठीक ना। चतुर्भुज के परिमाप बराबर क्या होता है, चारों भुजा के योग। यहाँ से आप लोग समझ गए होंगे, बिल्कुल समझ गए होंगे। और चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पे देखिए नोट में देखिए आयत, आयतन को धारिता कहते हैं, आयतन को धारिता भी कहते हैं, ठीक ना। क्या कहते हैं, आयतन को जो है धारिता कहते हैं। बहुत मतलब बहुत सारे इतना बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं जिसमें आपको आयतन नहीं बोलेंगे निकालने के लिए, आपको बोल दे कि यहाँ पे धारिता निकालना है, तो वहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है। आप समझ जाइएगा कि यहाँ पे हम लोग हमको जो है आयतन बोल रहे हैं निकालने के लिए, तो आपको क्या करना है, आयतन का ही फॉर्मूला वहाँ पे यूज करना है और फटाक से निकाल देना है, ठीक। चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पे देखिए एक लीटर बराबर कितना आता है, यह छोटी छोटी चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, ठीक ना। अब यहाँ पे देखिए यदि आप लोगों को मीटर में दिया रहेगा लेकिन आपको आंसर सही है सीएम में, क्या करना पड़ेगा, पहले मीटर को सीएम में कन्वर्ट कर देंगे, ठीक, सिंपल है।
तो वहाँ पे पहले इसको कन्वर्ट करके उसके बाद ही आपको सॉल्व करना, नहीं तो आपको जीरो बटे सन्नाटा आएगा, ठीक, मतलब जीरो। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, पहले मीटर को सेंटीमीटर में बदल देना है, या जब सेमी में है, यदि सेंटीमीटर में है आपको मीटर में निकालना है तो पहले सेंटीमीटर को मीटर में बदल देना है, ठीक। इतना आप लोग समझ गए होंगे। यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं कि एक लीटर बराबर कितना होता है, एक लीटर बराबर होता है एक हज़ार सेंटीमीटर, ठीक। यहाँ से आप लोग बत, और एक मीटर क्यूब बराबर कितना होता है, एक हज़ार लीटर, एक हज़ार लीटर। यहाँ से हम लोग जो है ये जान गए, बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। और यहाँ पे देखिए अब हम लोग बात करेंगे वृत्त, सर्कल, ठीक ना, सर्कल से संबंधित। यहाँ पे देखिए वृत्त का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, वृत्त का क्षेत्रफल बराबर होता है पाई आर स्क्वायर, वृत्त का व्यास बराबर होता है टू are और वृत्त की परिधि बराबर होता है टू पाई आर. इतना आप लोग समझ गए हैं। चलिए आगे देखते हैं, अर्धवृत्त का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है। अर्धवृत्त का क्षेत्रफल यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे देखिए पाई आर स्क्वायर बटा दो क्या होता है, सिंपल है, इसको आधा कर दीजिए, ठीक। और यहाँ पे देखिए अर्धवृत्त की परिमाप सिंपल है, इसका आधा कर दीजिए, ठीक। यहाँ पे आप लोग समझ गए होंगे, ठीक। तो यहाँ पे देखिए क्या है, अर्धवृत्त की परिमाप बराबर होता है, अर्धवृत्त की परिमाप बराबर होता है R into pi plus two, R into pi plus two. R को इधर दीजिए या इधर, कोई फर्क नहीं पड़ता है। आप इस तरह से भी बोल दे pi plus two into R या R into pi plus two, इस तरह से भी आप बोल सकते हैं, बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है। और यहाँ पे देखिए सात नंबर में क्या है, सात नंबर में दिया है त्रिज्याखंड। अब देखिए यहाँ पे त्रिज्याखंड यह बहुत ही इम्पोर्ट इम्पोर्टेंट है। त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, जैसे आप लोग को बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं त्रिज्याखंड क्या होता है, यहाँ पे आप लोगों को बता देते। मान ले कि एक यहाँ पे क्या है, ये एक वृत्त है, आपको बोल दिए कि त्रिज्याखंड निकालिए। त्रिज्याखंड होता है जैसे यहाँ पे देखिए ये हो गया केंद्र हो गया और ये हो गया त्रिज्या, ठीक, ये हो गया त्रिज्या। अब त्रिज्याखंड यही हुआ, इसका आप लोगों को क्या बोलेगा, इसका बोलेगा आप लोगों को कि इसका क्षेत्रफल निकाल के दीजिए। तो आपको सिंपल क्या करना है, आपको सिंपल कुछ नहीं करना है। यहाँ पे वृत्त का यहाँ से आप लोग देख रहे हैं, क्या देख रहे हैं, त्रिज्या त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल बराबर होता है कोण बटा तीन सौ साठ गुना आर स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पे जैसे हम लोग क्या किए थे, पहले वृत्त बना लिए थे और यहाँ से हम लोग क्या किए थे, यहाँ पे एक बिंदा है और यह है, इसका जो कोण, इसका इस कोण का जो मान होगा, ठीक, उस कोण का मान ऊपर में लिख देंगे और आर जो है, जो आर का वैल्यू होगा वहाँ पे आर का वैल्यू लिख करके वहाँ पे उसका वैल्यू निकाल लेंगे। क्या निकल जाएगा, त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल। अब देखेंगे आप लोगों को यदि बोल दें कि चाप की लंबाई निकाल, अब यदि आप लोगों को बोल, अब देखिए चाप क्या होता है, ये जो है ये त्रिज्याखंड हो गया, ये जो आप लोगों को अभी बना ये त्रिज्याखंड। अब बोल देंगे चाप की लंबाई निकाले, हमको चाप की जो लंबाई, अब देखिए चाप होता है ये, ये जो है इसको हम लोग बोलते हैं चाप, ये जो है इसका यदि आप लोगों को लंबाई बोल देंगे निकालने के लिए तो सिंपल कुछ नहीं करना है, कोण का वैल्यू बैठाना है, बटे में 360 देना है और क्या निकल के आएगा, चाप की लंबाई आपको निकल के आ जाएगा, या टू पा आर वहाँ पे या बैठा देना है तो आप लोगों को यह निकल जाएगा। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। और यहाँ पे देखिए क्या है, 10 नंबर में आधार का क्षेत्रफल, यहाँ पे क्या है, आधार का क्षेत्रफल पा आर स्क्वायर, आधार का परिधि टू पा आर, वलय का क्षेत्रफल, यह बहुत इंपॉर्टेंट है। वलय, वलय का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, वलय का क्षेत्रफल बराबर होता है pi into R plus capital R और कैप, स्मॉल आर. यहाँ से आप लोग को पता होना चाहिए कैपिटल आर मतलब हुआ बड़ा, जो मतलब कि बड़ा होता है, ये तो सिंपल सी बात है, आप लोगों को मालूम होगा ही, ठीक ना। तो यहाँ से आप लोग देख पा रहे हैं इसको, ठीक। यहाँ पे क्या है कि वलय का क्षेत्रफल बराबर क्या है, तो वलय का क्षेत्रफल बराबर होता है pi into R plus R, ये हो गया कैपिटल आर और ये हो गया स्मॉल are, और यहाँ पे देखिए फिर क्या है capital R minus small R. तो ये हम लोग समझ गए। यहाँ पे जैसे कि आप लोग को डिफाइन भी कर दिया है, क्या कर दिया है कि आर ये हो गया बाहरी आर और ये जो आर है यह भीतरी आर है, ठीक। चलिए आगे देखते हैं। और यहाँ पे देखिए नोट में आप लोगों को क्यों दिया हुआ है, क्योंकि यह बहुत ही इम्पोर्टेंट है, ठीक है, जो नोट में दिया रहता है आप लोगों के फायदे के लिए दिया रहता है और इसमें कोई डरने वाली बात नहीं है। तो यहाँ पे देखिए सर्वप्रथम आर्यभट्ट, आर्यभट्ट ने पाई, यहाँ से हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, सर्वप्रथम सबसे पहले आर्यभट्ट ने पाई को वृत्त के परिधि और व्यास के अनुपात से परिभाषित किया था। अब यदि ये भी क्वेश्चन आप आ सकता है या पूछ सकता है कि, कि यहाँ पे क्या पूछ सकता है कि सर्वप्रथम मतलब सबसे पहले आर्यभट्ट ने जो पाई को वृत्त के परिधि और व्यास के अनुपात से परिभाषित किया, इसका मान उन्हें बाईस बट्टा सात, या यहाँ से आपको या क्या करना है, यहाँ से आप लोगों को इसका एक और मान होता है थ्री पॉइंट कितना चौदह, यहाँ पे आप लोगों को बता देते हैं यहाँ पे लिख करके, ठीक ना, कंफ्यूज नहीं होना है। थ्री पॉइंट एक चार ये हो गया, ठीक ना, ये हो गया। इसका भी हम लोग जो है बात करेंगे। तो यहाँ से देखिए जैसे कि हम लोग इतना तो कर लिए हैं और यहाँ पे देखिए ये बहुत सारे क्वेश्चन बचा हुआ है, तो एक ही वीडियो में संभव नहीं हो पाएगा। तो हम लोग जो ये जो दो पीडीएफ बचा हुआ है इसका जो हम लोग अगले वाले वीडियो में ज़रूर करेंगे। यदि आप लोग वह भी वीडियो देखना चाहते हैं तो ज़रूर देखिएगा। तो आज के लिए इतना ही, अब मिलते हैं अगले वाले वीडियो में।